आप सब लोगों के स्वागता आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है परीत कैनेडा आज मैं बोलके नहीं बताऊंगा आज मैंने का मैं आपको लाइव दिखाऊंगा लेके ठीक है तो कैसी लगी टी-शेट आपको मिरको बताना और अगर आपको भी ऐसी कस्ट मैं इस टी-शेट बनवानी है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूं एक इंस्टाग्राम की आईडी का तो आप उनको जाकर कर सकते हो अपने स्टूडेंट ही है इधर और प्राइस भी बिल्कुल ठीक है आप अपनी फोटो भी बनवा सकते हो और कुछ आ नहीं पता परीत कैनड़ा दो ढई साल से चैनल बना रखा है आपको कोई भी इंफोमेशन चाहिए नीचे जाओ स्क्रोल करो आपके मतलब की कोई ना को वीडियो आपको मिली जाएगी अगर नहीं मिले तो मेरे को कमेंट कर देना मेरे को उसके बारे में अगर कुछ पता हो होगा तो मैं उसका आपको आंसर जरूर दूँगा अगर नहीं पता होगा फिर नहीं दूँगा ठीक है जी तो एक मन से वीडियो ने डाली थी आज वीडियो बनाने लगा हूँ क्योंकि मौसम बहुत अच्छा है बाहर पिछले हफते से बहुत ज्यादा सनो पट रही थी आज वैदर बहुत गुट है इसलिए टी-शेट डाली है आप देख सकते हो टी-शेट डालके आज बाहर जाएंगे गुमने फिरने सेचड़े का दिन है वीकेंड पर बाहर जाने से पहले मैंने का वीडियो बना लेते हैं वीडियो का टॉपिक है आज पीयर से रिलेटेड यही है कि अभी तक कैनड़ा गवर्मेंट की तरफ से कोई ऐसी अपडेट नहीं आई है जिससे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को जो वर्क परमिट में हैं उनको हेल्प मिल सके पीयर से रिलेटेड स्पैसली अलबाटा में तो जिसको नहीं पता अलबाटा ऑपरचुनिट स्टूडेटी स्ट्रीम जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए थी जिसमें स्टूडेंट छे मिने काम करके अपनी स्टूडी से रिलेटर जोब में फाइल लगाता था वो उन्होंने टेंपरेरी बंद कर रखी तो अब उसको बंद हुए आल्मोस्ट दो मीने हो चुक पहले लगा था कि उसमें श्टूडेंट्स को कुछ हल्प मिले पर ऐसा नहीं था वो जो स्ट्रीम थी उनके लिए थी जो उन-उन जॉब्स में लेंगे फिर वो जो स्ट्रीम ओपन होई थी वो उपन होते ही एक दिन में बंद होगी थी ठीक है तो उसमें भी अपनी बात नहीं बनेगी अब मसला यह है कि पियार होंगे तो होंगे कैसे यह मेरे दिमाग में भी क्वेश्चन और आपके दिमाग में भी क्वेश्चन है इसका अंसर देखो ना तो मैं दे सकता हूं ना कोई और यूट्यूबर दे सकता है ना कोई भी बंदा नहीं दे सकता है आप टूटों ने कर दिया सबको पक्का, सबको मिलेगी पीयर, आप सब लोग वीडियो खोलोगे ना, वीडियो देखोगे ना, सब सच में पीयर मिल रही है जो नहीं, तो यही चीज है, ऐसे बातों में मताय करो, आपको कोई भी इसके बारे में नहीं बता सकता, ये सिर्फ कैनड आपडाउन के टाइम पर टीयार टू पियार आया था भी आपको कोई वर्क एक्स्पिरियंस नहीं चाहिए अगर आपने आयल्स कर रखी है आपने स्टडी कर रखी है तो आप सीधी अपनी फाइल लगा दो आपकी पियार आजएगी तो जा तो टीयार टू पियर जैसा कुछ हो तो उस जोब को कंटिन्यू रखो क्योंकि कुछ नहीं पता किस दिन ऑपरजुनिटी स्ट्रीम ओपन हो जाए तो जैसे ही ऑपरजुनिटी स्ट्रीम ओपन होती है अगर आपके पास छे मिने का एक्स्पिरियंस हो चुका होगा अपनी फील्ड जोब में आप अपनी उसम करके उसमें फाइल लगा देना एक तो यह है अलबर्टा में दूसरा है अलमाई यह आपको अलमाई लेनी पड़ेगी फिर उसके अंदर काम करके आपकी प्यार होगी छे मिने जाए एक साल पर अलमाई के भी रूल से चेंज हो रखे हैं पिछले कुछ दिनों पहले अपड लोगे उसका बिजनस दो साल पुरान होना चाहिए उसका एक साल का जो ग्रॉस होना चाहिए जो उसकी कमाई होनी चाहिए चार लाग डॉलर होनी चाहिए फिर ही आपकी जॉब ओफर वैलिड होगी तो ऐसे ऐसे रूल से काफी चेंज हो चके हैं चुके हैं इंटर्माईनल स्टूडेंट्स के साथ भी चेंज हो गए, LMIA वालों के लिए भी चेंज हो गए, तो overall सारी चीज़ें मतलब बहुत ज़्यादा खराब चल रही है, अभी कैनडा के अंदर, job market भी बहुत थंडी चल रही है, कल भी मेरेको एक मेरा भाई मिला ट्रेन में जब मैं आ रहा था डाउन टाउन से वापस, तो उसमें बताया भी भाई मैं कैलकटा से हूँ, और मेरेको दो मीने होगे मेरेको जॉब नहीं मिली, इंडिया से उसके पास तीन साल का experience भी था, अपना business analyst का वो course कर रहा है यूनिवर्स्टी ओफ कैलगरी में, तो दो मीने से उसको जॉब नहीं मिली, तो यह हाल है, और भी मेरेको बहुत बंदे मिलते हैं, जिनको दो, तीन, तीन, चार, चार मीने से जॉब नहीं मिली, तो जॉब का भी scene कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं है, क्योंकि हम लोगों के पास skills नहीं है, और उपर से लोड बहुत ज़्यादा आ चुका है, बहुत ज़्यादा students आ चुके हैं, इतनी ज़्यादा यहाँ पर development हुई नहीं कि उन सब students को job मिल जाए, ना कोई store open हुआ, ना कोई नया mall बना, ना कोई नई shops बनी, तो कुछ भी नहीं है, इसा हुआ, मिरको आएको कैल्गरी में ढ़ाई साल होगें, ढ़ाई साल में मिरको नहीं लगता मैंने कुछ खास ऐसा बनता देखा हूँ, हाँ, Amazon के 2-3 warehouse बन गए पिछले 2-3 साल में, और 2-4 चीज़े होगी, बस यहीं कुछ चीज़े हैं जो कैल्गरी में चेंज होई हैं पिछले 2-3 साल में, इसके लावा कोई भी ऐसी खास improvement नहीं होई है, तो अगर improvement नहीं होगी, नई industries नहीं बनेगी, नई jobs नहीं create होगी, तो जो नए बच्चे आ रहे हैं, उनको job कैसे मिलेगी, परबंदों को बुलाई जा रहे हैं, क्योंकि इनको पता है, एक-एक students, एक-एक immigrants है, इनको 25-25 लाख मिल रहा है, और young लोग आ रहे हैं, सभी young labor आ रही है, पैसे आ रहे हैं, इनको कोई लेना देना नहीं, उसको काम मिल रहा है, उसको रहने के लिए घर मिल रहा है, इनको उससे कोई मतलब नहीं है, इनको बस यह अभी हमें पैसे दो और आ जाओ, बाकि आपको यहां पे आके कैसे रहना है, वो आप देखना, तो यह case है, तो ना तो PR का भी कुछ पता, ना job का, और रही बात rent grocery की, नहीं अफॉर्ड कर सकते, एक बंदा तो कभी भी नहीं कर सकता, 99% में, तो 1500 की basement अगर आप ले रहे हो, दो बेटरूम की, आपको चार बंदो को लेनी पड़ेगी, दो बंदे एक रूम में रहेंगे, दो एक रूम में रहेंगे, शेरिंग में, तो जाके आपको 1500 की basement जो ठीक लगेगी, तब ही एक बंदे को 300-400 आएगा, जब मैंने आया था, तो 4500 में रूम मिल जाता था, प्राइवेट अब नहीं मिलता, अब 4500 में शेरिंग में मिलता है, अब पूरा रूम अगर आपको प्राइवेट लेना है, तो 700-800 इतने में मिलता है, ठीक है जी, तो बहुत जादा महेंगा हो रखा है, रेंट का सीन भी, आपको शेरिंग में रहना पड़ेगा, अन्नोन बंदों के साथ, उसकी अलग प्राब्लम आती है, अन्नोन बंदों के साथ, क्योंकि हम इंडिया में कभी ऐसे रहे नहीं होते, उस पर किस दिन और वीडियो बनाऊंगा, कि जब आप कैनेडा में अन्नोन बंदों के साथ रहते हो, तो क्या क्या प्राब्लम साब को फेस करनी पड़ती है, ठीक है, फिर ग्रोसरी की बात करूँ, तो सारा कुछ महेंगा हो रखा है, दूद 6 डॉलर का होता था, मिल्क साथ का हो चुका है अभी, और और भी सारी चीज़ है, मतलब जब आप ग्रोसरी करने जाओ, तो आपका जहां सो लगता था, पहले आभी डेड़ सो लगता है, अल्मोस सारा चीज़ है, महेंगी हो रखी है, रेंट भी महेंगा है, पियार का भी कुछ नहीं पता, जॉब जिनके पास है, वो संभाल के रखो अपनी, जिनके पास नहीं है, कोशिश करते रो, क्या पता कब मिल जाएगा, ठीक है, किसमत में होगी, तो जरूर मिलेगी, हाड़ वर के जारी रखो, ऐसा तो नहीं है, भी बूके मर जाओगे, जो सबको मिल जाएगी, किसी को दो मीने, किसी को तीन मीने, बुरा वक्त है, निकल जाएगा, ठीक है, होंसला मत हारू, अब यहाँ पर आई गे हैं, तो कुछ ना कुछ तो कर की जाएगी, ठीक है जी, तो यह सारी कुछ अपडेट थी, Alberta, Canada से रिलेटेड, जो पिछले दिनों में चल रहा है, पिछले महीनों में, I hope आपको थोड़ी सी information मिली हो, अगर कोई और information चाहिए, तो इंस्टाग्राम पर मैंसी करो, ओके, ठीक है जी, चेलो, बाई बाई, मिलते हैं, टेक केर, नेक्स्ट वीडियो में, लव यू अल,